हेलो फ्रेंड स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल जीके ट्रेकर पे देखे फैंड जो हमारी सीरीज चल रही थी उत्राखंड जीके बुकवाईस हम कर रहे थे और सबसे पहले परिक्षावानी को कवर कर रहे हैं उसी सीरीज का यह हमारा अगला वीडियो है जिसके अंदर हम बात करेंगे जो उत्राखंड की आर्थिक ववस्ता है आर्थिक पारिद रश्य है जो उत्राखंड का उसको हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं और इसके अंदर हम उत्राखंड की जो इस्तितिया है आर्थिक उनको देखेंगे ठीक है बैंकिंग विवस्था को देखेंगे इसके अंदर ग्रामिड बैंक के बारे में भी पढ़ेंगे और द्योगों के बारे में पढ़ेंगे लिंक नीचे डिस्किप्शन में मैंने डाला हुआ है अब देखेश के अंदर सबसे पहला जो important point है हमारा वो यहाँ है कि राज्य गठन से पहले यहाँ की जो अर्थ ववस्ता थी वो किस प्रकार की थी तो वहाँ money order प्रकार की थी कि money order यहाँ आते थी यहाँ पर कोई रोजगार के ज़्यादा अफसर नहीं थी राज्य गठन से पहले तो किस प्रकार की अर्थ ववस्ता थी money order प्रकार की थी दूसरा जो महतवपूर्ण point है वो यहाँ है कि उत्राखंड को विशेश राज्य का दर्जा कब मिला आपको directly प्रश्ण बन सकता है कि उत्राखंड को विशेश राज्य का दर्जा कब दिया गया तो 1 April 2001 को उत्राखंड को विशेश राज्य का दर्जा दिया गया और यहाँ दर्जा पाने والा उत्राखंड कौन सा राज्य था यहाँ 11 राज्य था अब सबसे पहले बात करते हैं जो विशेश राज्य हैं वो कौन-कौन से हैं सबसे पहले असम को जम्मु कश्मीर को और नागलेंड को 1969 में विशेश राज्य का दर्जा दिया गया था हिमाचल पर्देश चौथा राज्य बना जिसको विशेश राज्य का दर्जा दिया गया इसके अलावा मनिपूर, मेगाले और तिरपुरा ये 72 में और सिक्के मिजोराम और रुनाचल को मिला 1975 में और उसके बाद 2001 में मिला उत्राखंड को अब देखे जो विशेश राज्ये होते हैं और जो दूसरे राज्ये होते हैं उनमें फरक क्या होता है जो विशेश राज्ये होते हैं उनको केंदर सरकार से जो पैसा मिलता है उसमें जो 90 फीसदी होता है वो अनुदान होता है और जो लोन होता है, जो केंज सरकार लोन देती है, उसका अनुदान कितना होता है, जबकि दूसरे राज्यों पर लोन कितना होता है, तो अनुपात यहाँ पर आपको पूछा जा सकता है, कि जो केंज सरकार पैसा देती है, विशेश राज्यों में उसका अनुदान कितना होत हमको पता है हमारी अर्थववस्ता के तीन प्रमुग घटक है प्रात्मिक चेत्र दुत्या चेत्र और तृत्या चेत्र प्रात्मिक चेत्र जो सिधा प्रकर्टी से जुड़े होते हैं जैसे क्रिशी हमारी इसी के अंदर आती है दुत्या चेत्र वे हो गए जो प्रकर्टी से raw material लेते हैं फिर उनको process करते हैं जैसे हमारे उद्योग ठीक है और 33 चेतर में आते हैं जैसे कि सेवा चेतर चाहे वो banking ओ, post office हो जो भी हमारे ये इसारी किस्त पकार में आते हैं सेवा चेतर में आते हैं तो आप देखेंगे राज्य की अर्थवबस्ता में सरवादिक योगदान किसका है दुतिया चेतर का है उसके बाद तीसरे चेतर का है और फिर प्रात्मिक चेतर का है ठीक है तो ये आपको ध्यान में रखना है सबसे ज़ादा योगदान किसका है दुतिया चेतर का दूसरा तीसरे चेतर का और फिर प्रात्मिक चेतर का अगला जो हमारे पास महतवपूर्ण पॉइंट है वो है कि राजे के अंदर जो टेक्स लगते हैं तो उनमें जो प्रमुक टेक्स हैं हम यहाँ पर उनको पढ़ते हैं कि करके प्रमुक सुरोत कौन-कौन से हैं चलिए अब बात करेंगे दिखे राजस्व का सबसे बड़ा लगते हैं आपको प्रमुक सुरोत कौन सा कर है तो वहां है वानिजय कर या फिर विया पार कर दूसरी नमबर पर कौन सा आता है दूसरी नमबर पर स्टांप करकर के आता है तिक है यह आपको ध्यान में रखना है ठीक है अब बात करते हैं देखें वैट लागू कब क्या वैट लागू हुआ वैट भी एक value added tax है ठीक है और जो राज्य सरकार लगाती है वो है वैट ठीक है तो यहार लागू किया गया एक अपरेल 2005 को और यहार लागू करने वाला उत्राखंड 22 राज्य था ठीक है आपको प्रश्ण बन सकता है उत्राखंड में वैट जो है यह पांचवा राज्य था ठीक है आपको GST की दरे भी पूछी जा सकती है कि GST की दरे कौन कितनी दरे होती है GST की चार दरे होती है 5% वाली होती है 12% होती है 18% होती है और 28% होती है यह आपको ध्यान में रखना है ठीक है जबकि वैट के अंदर कितनी दरे थी वैट के अंदर जो माल आता है जो भी हमारा समान आता है उसके प्रिवहन के लिए ये ववस्ता किये गई थी ये कब से लागू है 20 अप्रेल 2018 से तो आपको प्रशन बद सकता है राज्या में इवेल बिल ववस्ता कब से लागू है 20 अप्रेल 2018 से तो यहां पर आपको दो-तिन पॉइंट ध्यान में रखने बस सबसे बड़ा सुरोत कौन सा है वानिजे कर वाविया पार कर दूसरे नमबर पर कौन सा कर आता है तो वहां आता है स्टांप एवं निभंधन कर तो वह आता है दूसरे नमबर पर इसके अलावा अन्य-अन्य कर भी लगाए जाते है जैसे आपकारी कर भी लगता है यह आपको ध्यान में रखना है आपकारी कर लगता है मनुरंजन कर लगता है अब यहां पर हम देखेंगे उत्राखंड के जो अंदर बैंकिंग ववजता है वो किस प्रकार की है ठीक है अगर बात करें मार्च 2019 तक तो कुल बैंकों की शाखाएं कितनी उत्राखंड के अंदर इस्तापित थी इनकी संक्षिया थी 2366 ठीक है तो 2366 कुल शाखाएं है और इनमें जो सारवजनिक बैंक है उनकी संक्या है लगभग 1466 को ऑपरेटिव बैंक की बात करें 286 और जो बाकी है वो अन्या या तो रीजनल बैंक है या फिर प्राइवेट बैंक है आपको केवल यह याद रखना है कि कुल शाखाएं कितनी है 2366 यहाँ पर कुल बैंक शाखाएं थी कब खोली गई थी 30 जून 2006 को देहरा दून में रिजर्व बैंक का एक यहाँ पर अब भूसकते हैं कि एक हैट कारल है यहाँ पर उनका खोला गया था ठीक एक आफिस यहाँ पर खोला गया था कब खोला गया था इसके डेट आपको पूछी जाती है 30 जून 2006 को देहरा दून में RBI की एक शाखा खोली गई थी ठीक है फ्रेंट्स अब आता है हमारे लिए एक इंपॉर्टन टॉपिक है यहाँ उत्राखन ग्रामीड बैंक देखे उत्राखन ग्रामीड बैंक के से कोशन बन सकता है आपके लिए क्योंकि थोड़ा सा कन्फियूज है ने इसको लेकर तो मैं आपको यहाँ पर अच्छे से इसको समझाता हूँ देखे सबसे पहले हम बात करते हैं जो हमने यहाँ पर पढ़ा है कि उत्राखन ग्रामीड बैंक में कौन कौन से बैंक शामिल है तो यह चार बैंक उत्राखन ग्रामीड बैंक में शामिल है ने निताल अलमोडा किसान ग्रामीड बैंक इसको कहीं पर जो किसान है इनको लिखा गया है छेत्रिया ग्रामीड बैंक ठीक है? कन्फियूज नहीं होना है नैनिताल अलमोडा ग्रामीड बैंक है अलकनंदा ग्रामीड बैंक है गंगा जमुना ग्रामीड बैंक है और पितोरगड किसान ग्रामीड बैंक है इन सबसे मिला कर बना है उत्राखन ग्रामीड बैंक अब देखे बात करते हैं सबसे पहले जो यहा नैनिताल अलमोडा किसान ग्रामीड बैंक है या जिसको नैनिताल अलमोडा छेतरिया ग्रामीड बैंक भी बोलते हैं इसकी स्थापना होती है 1976 में ठीक है इसकी स्थापना 1976 में होती है और राज्य गठन के बाद इन तीनों को मि मिला कर एक नए बेंक का गठन होता है जिसको हम कहते hetब 3 जून 2006 को तूह 12 में यहा जो अत्रानचल ग्रामीर वाला बैंक था इन दोनों को मिक्स किया गया और 2012 में बनाया गया उत्राखंड ग्रामीड बैंक ठीक है तो उत्राखंड ग्रामीड बैंक कब बना 2012 में ठीक है और पूछेगा इसमें कौन कौन से बैंक किसके साथ विले हुआ था उत्राखंड ग्रामीड बैंक में तो नैनित याद रखना है अगला है अब हम यहाँ पर उद्योगों के बारे में पढ़ेंगे देखे उद्योगों के अगर हम बात करें तो कौन-कौन से यहाँ पर उद्योग हैं कितने लिमिट तक उनको लगू उद्योग माना जाता है शुक्ष्म उद्योग माना जाता है वो हम यहाँ पर देखेंगे सबसे पहले चीज़ देखते हैं शुक्ष्म लगू मध्यम उद्धम विकास अधिनियम कानून कब आया था तो यहाँ एक कानून था यह आया था वर्ष 2006 में 2006 में यह अधिनियम आया और इसमें यह कहा गया कि जो 25 लाग तक की लागत वाले उद्धयोग होंगे उनको क्या कहा जाएगा शुक्ष्म उद्धम उनको कहा जाएगा ठीक है 25 लाग तक की आपको रेंज पूशी जा सकती है इनमें से लगू उद्धम की जो है वो रेंज कहा तक होती है 25 लाग तक होती है 5 लाग तक होती है 5 करोड तक होती है आपको धियान रखना है 25 से 5 करोड के बीच में होती है तीनों के आपको रेंज याद रखनी है जो शुक्ष्म होंगे 25 लाग तक होंगे जो लगू होंगे 25 से 5 करोड तक होंगे और जो मद्यम होंगे वो 5 से 10 करोड तक होंगे ठीक है चलिए अब बात करते हैं राज्य के अंदर जो ओदोगी आस्थान है उनकी देखे इसके अंदर आखिर में मैंने कुछ वन लाइनर भी रखे हैं जिसके अंदर हम जो विभी ने नीतिया हैं उनको वहां पर देखेंगे ठीक है और उसके अलावा भी काफी सारी चीज़े हम नीचे यहां पर आके पढ़ेंगे ठीक है सबसे पहले बात करेंगे अब यहां पे जो ओदोगी अस्थान है जाने की सिडगुलों की ठीक है सिडगुल की फुल फॉर्म भी आपको पूछी जा सकती है तो इस्टेट इंडिस्ट्रियल डेफलप्मेंट कॉर्पोरेशन ओफ उत्राखंड लिमिटेड यह आपको ध्यान में रखनी है ठीक है सिडगुल की फुल फॉर्म अगर बात करें सिडगुल की स्थापना कब की गई तो वर्ष 2002 में इसकी स्थापना की गई थी ठीक है सिडगुल की स्थापना फुल फर्म आफिर से इसको याद रख सकते हैं State Industrial Development Corporation of उत्राखंड लिमिटेड इसके तहट राज्ये के अलग-अलग जगाहों पर जो बड़े-बड़े आस्थान हो और दोगीग आस्थान है उनको इस्थापित किया गया ठीक है कितने आस्थान इस्थापित किये गए अभी तक साथ आस्थान जो है यहाँ पर इस्थापित किये जा चुके हैं जिन के अंदर कौन कौन से हैं देखे एक जो पंतनगर में है ठीक है एक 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 रित और दोगिक आस्थान वो कौन सा है सबसे बड़ा तो सबसे बड़ा है पंतनगर और सबसे छोटा है सेला कोई ठीक है पंतनगर आपको पताईए कहा है उधमसिंगनगर में है सेला कोई यह हमारा देरदून में है ठीक है यह है छेत्रफल वाइस अगर पूछेगा रोजगार देने के हिसाब से सबसे बड़ा ओदोगी आस्थान कौन सा है तो पहले नमबर पे आता है हरिद्वार का ठीक है यह आपको ध्यान में रखना है अगला है यहां पर हमारा कि कुल चीनी मिले तो उत्राखन के अंदर चीनी मिलों की संख्या कितनी है यह आपने बताना है तो उत्राखन के अंदर भी वरतमान में साथ चीनी मिले हैं यह आपको ध्यान में रखना है जिन में से दो सरकारी हैं और तीन नीजी यहां पर चीनी मिले हैं ठीक है जिब कि अगर पहले की बात करें दो हसार अठारा के करीब की बात करें तो राज्ये के अंदर दस चीनी मिले थी जिन में से चार जो थी वो सहकारी थी चार सरकारी थी और दो सरकारी थी और चार नीज लेकिन अभी वर्तमान में कितनी है, तो दो सरकारी है, दो सहकारी और तीन नीजी यहाँ पे चीनी मिले हैं, कुल साथ है सरवाधिक चीनी मिल कहा है, उधम सिंग नगर में है, और सबसे प्राचीन चीनी मिल कौन सी है उतराखंड की, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे अब बात करेंगे जो अगला उद्योग है हमारा वो है सिमेंट उद्योग और देखें एक और चीज आपको ध्यान रखने हैं अभी हमने उपर पड़ा कि सरवादिक चीने मिले उधम सिंग नगर में है और आपको अगर प्रशन बन जाए कि राज्य में सरवादिक गन्ना का उत्पादन कहा होता है तो सरवादिक गन्ना भी यहीं पर उत्पादन होता है अब बात करेंगे जो सीमेंट उद्योग है और मारबल उद्योग है उसका तो कि सीमेंट उद्योग मारबल उद्योग इसके अधिकांस फैक्टरिया कहा है देहरदूर में इसके अधिकांस फैक्टरिया है सीमेंट उद्योग की बात करें चाहे मार्वल उद्योग की बात करें आपको प्रश्ण बनता है कि राज्य की अधिकांश सीमेंट फैक्टरिया कहां इस्थापित है यहां देहरदून में इस्थापित हैं ठीक है कागज उद्योग की बात करें तो अधिकांश जो कागज मिले हैं वो कहां है तो वो है नैनिताल और उधम सिंग नगर में ठीक है जो मैकसिमुम कागज की मिले हैं वो कहां है वो इन्ही दोनों जनपदों में हैं और एक सबसे बड़ी कागज जो उद्योग है एशिया का वो पल्प, बॉड कहाँ इस्तित है, यहाँ, लालकुआ नैनी ताल में इस्तित है, ठेके, अगला है यहाँ पर सूती वस्तर उद्योग, सूती वस्तर उद्योग के बात करें, तो इसके अंदर से आपको केवल एक ही इंपॉर्टन कोशन देखने को मिलता है, कि राज्य की सबसे पुरानी सूती वस्त्र मिल कहां इस्थित है तो सबसे पुरानी चो सूती वस्त्र मिल है वहां काशीपुर में इस्थापित है ठीके कहां पर इस्थापित है काशीपुर के अंदर इस्थापित है कुछ अन्य प्रमुक यहां पर उद्योग है उनको देख लेते हैं यहां पर मुझे comment करके बताएंगे ठीक है रिशी केश वैसे देहरदून में आता है मैं ही आपको बता देता हूँ ठीक है आपको भी पता होगा तो Indian Drugs and Pharmaceutical Limited जो है यहां रिशी केश देहरदून के अंदर है Indian Medicine Pharmaceutical Limited देखे इनके नाम जो है थोड़े-थोड़े मिलते-जुलते नाम है इ इसके लावा एक और है Indian Institute of Ayurved for Drug Research ठीक है उसका भी नाम इनी से मिलता जुलता है तो आपको तीनों को याद रखना है सबसे पहले देखते है Indian Drugs and Pharmaceutical Limited यह है रिशी केश में अगर आएगा Indian Medicine Pharmaceutical Limited तो यह मोहान में है तो मा से मा आप याद रखते हैं Medicine और मोहान मोहान अलमोड में है ठीक है तो दो जो हैं वो अलमोडा के अंदर है एक मोहान में है Medicine वाला और जो आयूरवेद वाला है वो ताड़ी खेत में है ठीक है और जो ड्रग्स है वो रिशी केश के अंदर है ठीक है अगला है यहां पर जो उद्योग हमारा Hindustan Antibiotic Limited तो Hindustan Antibiotic Limited जो है यहा य हरीदवार में है कई वार, अ चान राएवार और एकजाम में होता है अपको यवल रानी पूर दे का और दो थीन आफशन देगा, रानी पूर दे देगा, रानी खेदे रानी बाग देगा इस तरीए के कन्फियूज इंग के लिए थान रखतना है BHEL रानी पूर में जिल ये कहां इस्थित है ये भी राइपूर देहरदूर में डिल की फुल-फॉर्म क्या उती है ये आपको पता होगा डिल को हम क्या बोलते हैं डिफेंस इलेक्ट्रोनिक application laboratory और यह कहां इस्तित है राइपूर देहरदूर में इसके अलावा opto electronics यहां राइपूर है यह भी राइपूर में है देहरदूर में है electronics उद्योग lancidon party गरवाल के अंदर है bel भारत electronics limited यह कहां है उत्रा कोड़वार के पौड़ी में ठीक है बेल कहां है कोड़वार में है पौड़ी के अंदर फिर है electronics and telephone factory electronics and telephone factory यह भीमताल नैनिताल के अंदर है वेवसीन कार खाना यहां पटवा डांगर नैनिताल के अंदर है और मैगनेसाइट के कार खाने यह दो चेत्र हैं 0 PJ और चंडाक छीजर हमने खनी चेत्र पड़ा था वाली वीडियो क्षेत्र है वहां क्यों प्रसिद है मैगनेसाइट के लिए ठीक है इसके अलावा बात करेंगे कुछ हस्त शिल्प और लगूदु को और कुटिर उद्योगे यहाँ पे उनकी सबसे पहले बात करते हैं रिंगाल की रिंगाल की बात करें तो इससे कंडी, चटाई, मोस्टा, टोकरी आदी यह सब बनाए जाते हैं रिंगाल से यहाँ आपको ध्यान में रखना है रिंगाल से क्योंकि प्रश्न पेपर में बनते हैं यहाँ से ठीक है कि रिंगाल को अप्योग किसमे किया जाता है एक परश्न बना भी था यह जो बंदी रक्षण का पेपर होता है 2016 के अंदर उसमें इससे प्रश्न बना था इन में से रिंगाल से क्या बनाय जाता है तो आपको अलग अप्शन दे रहे के थे कि कंबल बनाय जाता है माला बनाय जाती है ऐसे करके तो आपको ध्यान रखना है कंडी चटाई जो मोश्टा है टोकरी है ये सब किस्से बनाय जाता है रिंगाल से, कई भर ऐसे भी आपको पूछ लिया जाएगा कि जो मुष्टा बनाया जाता है, वो किस से बनाया जाता है रिंगाल से, ठीक है उनी वस्तर उद्योग की बात करें तो उनी वस्तर जो उद्योग है, उसके लिए अलमुडा और पौडी की जो उनी शाले हैं वो यहाँ पर काफी जादा प्रसिद है तो किस जनपदों की उनी शाले जो हैं वो प्रसिद हैं, उनी जो शॉल होते हैं अलमुडा और पौडी की, ठीक है कालीन उद्योग की बात करें में तामर धातु के लिए सबसे ज़्यादा प्रसिद है अलमोडा इसको पीतल नगरी या तामर नगरी भी कहा जाता है यहां भी पेपर 2016 में पूछा गया था ठीक है शमिक्षा अधिकारी के एक्जाम में तो धातु शिल्प के लिए कौन सा प्रसिद है धातु शिल्प में अ बाड़ाई या शार की उनको कहा जाता है और प्रसिद इस्थल कौन कौन से है उनके तो लोहा घाट जोहार घाटी नाचनी या मिलम जो है यह इनके प्रमक इस्थल है ठीक है प्रमक इस्थल है जो चर्म शिल्प से जुड़े हुए लोग है ठीक है कथा उद्योग की बात क यहां पर देखते हैं देखे शिल्प उत्पादों का दूसरे राजिये में किस नाम से बेचा जाता है उत्राखंड के अंजर जो शिल्प उत्पाद किये जाते हैं तो उनको और किस नाम से बेचा जाता है दूसरे राजियों में यहां पर पूछा जा रहा है तो हिमाद्री brand के नाम से इनको दूसरे राज्यों में बेचा जाता है तो उत्रखंड का जो शिल्प उत्पाध होते हैं उनको दूसरे राज्य में किस नाम से बेचते हैं हिमाद्री इसके अलावा जो लगू-उद्योग-सेवसंस्थान यह कहां इस्थापित किया जा रहा है तो लगू- तो यहां देहरदून में इस्तापित किया जा रहा है, ठीक है, शिल्क पार्क कहा है, देहरदून में, अब कुछ यहां पर आकड़े थे, उनको देख लेते हैं, और उसके बाद फिर से कुछ जो नीतिया हैं, उनको यहां पर हम देखेंगे, देखे, कुल कारशील जनसंख्य कि अगर हम बात करें, यह ज़्यादा इंपॉर्टन नहीं था, इसलिए मैंने इनको वीडियो के एंड में रखा है, ठीक है फ्रेंट्स, देखे, कुल कारशील जनसंख्या के बात करें, लेकिन पेपर में पूछा जा सकता है, क्योंकि बुक में यह आंकड़े दिये गए है 2011 के जनकड़ना के आधार पर, अगर बात करें, कुल कारशील जनसंख्या, यानि कि उत्रखन के अंदर अगर 100 लोग रहते हैं, तो उनमें से 38 दिशनलव, 49 प्रतिशा दोग्चा करते हैं, कारशील लोग हैं, ठीक है, मुख्य कारशील की बात करें, तो इनमें से जो 38 लोग इनको काम मिलता है, ठीक है, तो यह आपको ध्यानक नहीं, इन 38 की बात हो रही है, केवल, पहले 100 में से हमने 38 निकाले, कि लोग इतने लोग काम करते हैं, ठीक है, केवल मोटा मोटा यहाँ पर हम देख रहे हैं, और फिर हमने देखा कि इस 38 में से 34 फीसीदी हैं, उनको पू एक 2% के करीब जो हैं, वो घरीलू उद्योगों में काम करते हैं, बाकी जो अन्या छेत्रों में हैं, वो 38 फीसीदी उनकी सेंक्या है, ठीक है, अब कुछ नीतियों की बात करते हैं, कुछ पॉलिसीज की बात करते हैं, जो यहाँ पर ती गई हैं, उनको हम यहाँ पर डिसक तीन को आई थी ठीक है और फिर एक और दोगीक प्रोसाहन नीती की भी घोशना की जाती है 2008 में ठीक है और दोगीक प्रोसाहन नीती की घोशना कब की गई 2008 में और इस योजना को यह जो नीती थी इसने कब तक लगू रहना था ये भी परशन बन सकता है 2018 तक इसने रहना था जो कि अब खतम हो चुकी है, ठीक है, कुछ यहां पर महत्वपूर्ण नीतियां हैं, उनको देख लेते हैं, देखें, मेगा टेक्स्टाइल पार्क पॉलिसी, ये कब आई, 2014 में, मेगा फूड पार्क प्रोसाहन नीती, ये भी आई, 2015 में, मेगा अद्दोगिक एवं नीती, ये आई, 2015 में, लगू, शूश्म, और मध्यम, उद्द्योग नीती, ये कब आई, 2015 में, इसको करेक्ट कर लेना, ठीक है, 2015 हो गई है, 2015 में, ठीक है, ब्रहद अद्दोगिक पॉल्जी निवेश, वा रोजगार पॉसाहन नीती, यहां 2018 में आई, एरोमा पार्क नीत दोहजार अठारा में आई, परियाटन नीती की भी नई घुशना की गई थी, 2018 में, इलेक्ट्रोनिक वाहन, विनिर्मान नीती, इलेक्ट्रोनिक वाहन से संबन्तित है, 2018 में आई, और स्टार्टप नीती, यहां भी 2018 में आई थी, ठीक है, इसके लावा एक दो कुशन और ह आपको इसे पूचे जा सकता है कि जो उत्राखन का राज्यय यूजन आयोग था, उसका स्थापना कब कर गया? तो राज्यय यूजन आयोग की स्थापना कियी आती है, 31 मार्च 2001 को, ठीक है, और इसके अधख़ कौन होते है, यूजन आयोग के अधख़श आपको पता है, म कपरेल से वित्यवर्ष शुरू होता है आप मुझे कमेंट करके बताएंगे आरबियाई का वित्यवर्ष कब से शुरू होता है ठीक है यह आप मुझे कमेंट करके बताएंगे तो फ्रेंट्स यह था हमारा जो उत्राखन का आर्थिक पारी द्रिश्य है उसको हमने यहां पर पर देखा उमीद करता हूं मैं आपको अच्छे से इस चैप्टर को समझाने में कामियाब रहा क्योंकि चैप्टर थोड़ा सा जटिल था काफी जादा कन्फूजन अंदर थे बुक के अंदर किसको कैसे पढ़ा जाए कैसे इसके नोट्स बनाए जाए ठीक है तो उमीद करता हूं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें शेर करें चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के ताज जरूर शेर करें थैंक यू फ्रेंड्स